अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। स्टार्ट करने जा रहे हैं हम आज Geography Class 7। सारी ज्योग्राफी जो है उनको हम आठ या नौ लेक्चर में डिस्क्राइब करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं Geography unit number one, lecture number one. MCQs number one है, According to the earth scientist there are dash main layer of the earth. जो अर्थ साइंटिस्ट है उनके नज़दीक अर्थ को हम कितने मेन लायर में, तहों में तकसीम कर सकते हैं? इसका सही जवाब है option number B three. According to the earth scientist there are three main layer of the earth. Three इसका सही जवाब है। MCQs नंबर टू है, Core is a ball like structure which is present in the dash of the earth. Core जो है ये बॉल लाइक स्ट्रक्चर है जो अर्थ के कहाँ मौजूद होता है, जो अर्थ के सेंटर मरकज़ में मौजूद होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, centre. Core is a ball like structure which is present in the center of the earth. Center इसका सही जवाब है। जिस जवाब के आगे डैश लिखा हुआ है वो जवाब सही है। MCQs नंबर थ्री है, कोर रिजेंबल्स दी। कोर जो है ये रिजेंबल्स करता है किस चीज़, white of an egg, yolk of an egg या सिंपल एग। इसका सही जवाब है option number B yolk of an egg. Core resembles the yolk of an egg. Yolk होती है ना एग की, उस तरह का होता है। Four, inner core is dash in shape. जो अर्थ का इनर कोर है उसका शेप कैसा है? उसका शेप जो है हार्ड है एंड हार्ड है सॉलिड है, hard and solid. Option number A इसका सही जवाब है, hard and solid. Five MCQs है, inner core is dash kilometre thick and dash degree centigrade hot. जो इनर कोर है अर्थ का, कहते हैं कि वो कितने किलोमीटर थिक है और कितने कितने कितना कितना हार्ड है। तो ये है एक हज़ार दो सौ पचास किलोमीटर थिक है ये और चार हज़ार तीन सौ डिग्री सेंटीग्रेड ये हॉट है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है, one thousand two hundred and fifty and four thousand three hundred. MCQ number six, the outer core is in dash form. Outer core जो है अर्थ का ये किस फॉर्म में है? ये सेमी लिक्विड फॉर्म में है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, the outer core is in semi liquid form. Seven है, the outer core is dash kilometre thick and dash degree centigrade hot. जो आउटर थिक है वो कितने किलोमीटर थिक है और कितना हॉट है? सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ये बाईस सौ पचास किलोमीटर थिक है और सैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड जो है ये हॉट है। ऑप्शन नंबर सी। एट है, mantle is the second layer of the earth and it's about dash kilometre thick. Mantle जो है ये दूसरा लायर है अर्थ का, ये कितना थिक है? ये तीन हज़ार किलोमीटर थिक है तकरीबन। नाइन है, mantle is like the dash part of an egg. Mantle जो है वो किस तरह देख, उसको किस तरह, वो किस तरह देखा जा सकता है?
उसकी शक्ल कैसी होती है? जो वाइट पार्ट होती है अंडे की, उसकी शक्ल ऐसी होती है, white part of an egg. Option number A इसका सही जवाब है। नंबर टेन है the mantle layer is composed of. Mantle layer जो है ये किस चीज़ पे मुश्तमिल होता है? अर्थ का मेंटल लायर आयरन पे, सिलिकॉन पे, मैग्नीशियम, आल पे। ये आयरन, सिलिकॉन, मैग्नीशियम सारों पे, सारों से बना होता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी आल। इलेवन है the temperature of the upper portion of mantle is dash and lower portion is dash. जो मेंटल का अपर पोर्शन है कहते हैं कि उसका टेम्परेचर कितना है और लोअर पोर्शन का टेम्परेचर कितना है। अपर का टेम्परेचर है 870 डिग्री सेंटीग्रेड और लोअर का टेम्परेचर जो है वो है 3600 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 870 एंड 3600। ट्वेल्व है dash is the lightest and thinnest layer of the earth. इसमें इनमें से कौन सा जो है ये लाइटेस्ट है और थिनेस्ट लायर है अर्थ का, जो हल्का है सबसे? मेंटल, कोर, क्रस्ट। सही जवाब है क्रस्ट। क्रस्ट जो है ये lightest and thinnest layer of the earth है। थर्टीन है crust is mostly composed of. Crust जो है ये किस चीज़ से बना होता है? एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, बोथ। ये बना होता है एल्यूमिनियम सिलिकॉन दोनों से, बोथ इसका सही जवाब है। Crust is mostly composed of both aluminium and silicon. Fourteen है crust resemble the dash of an egg. Crust जो है इसकी सूरत किस तरह बनती है? ये इसकी सूरत जो है ये शेल ऑफ एन एग, जो एग का शेल होता है ना उस तरह बनती है, ना वाइट पार्ट जैसी बनती है ना येलो पार्ट जैसी बनती है, बल्कि जो शेल होता है एग का ऐसी बनती है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। फिफ्टीन है on average crust is dash kilometre thick at continents. कहते हैं कि एवरेज औसतन क्रस्ट जो है ये कॉन्टिनेंट में कितने किलोमीटर तक है? ये बीस सौ सत्तर किलोमीटर तक है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, twenty to seventy kilometre. Sixteen है due to cracking some big faults formed in. Cracking की वजह से कहते हैं कुछ बड़े फॉल्ट्स पैदा होते हैं, कहाँ पे? ये क्रस्ट पे पैदा होते हैं सारे फॉल्ट्स, तकरीबन बड़े बड़े जो फॉल्ट्स होते हैं ये मेंटल और कोर में ज़्यादा पैदा नहीं होती, ये क्रस्ट में पैदा होते हैं। ऑप्शन नंबर सी। सेवनटीन है in the beginning continent were joined together in a form of whole mass called. इब्तिदा में जो कॉन्टिनेंट थे वो एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे, किस तरह, उसको क्या कहा जाता था? पंजिया, टेक्टोनिक कोर, उसको ऑप्शन नंबर ए पंजिया कहा जाता था। एटीन है now the dash plate is moving in north west direction. कहते हैं कि कौन सा प्लेट है जो अभी नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन की तरफ हरकत कर रहा है? African, American, Pacific. Pacific plate जो है ये नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में मूव कर रहा है, हरकत कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है पैसिफिक। नाइनटीन है scientist estimated that plates can move with the speed of dash every year. साइंसदानों ने एस्टिमेट किया है कि जो प्लेट्स है ये सालाना किस किस स्पीड से, किस रफ्तार से आ, हरकत कर रहे हैं। इसका सही जवाब है option number A one centimetre to ten centimetre. इसका सही जवाब है one centimetre to ten centimetre.
ट्वेंटी है in San Francisco A severe earthquake occurred in dash due to the collision of American plate with Atlantic plate. कहते हैं कि जो अमेरिकन स्टेट है एक सैन फ्रांसिस्को, उसमें अमेरिकन प्लेट के अटलांटिक प्लेट के साथ कलीजन टक्कर के नतीजे में एक ज़लज़ला आया था। कहते हैं कि ये कब आया था? 1905, 6, 7, ये 1906 में आया था, 1906, 1906 में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। 1906 जिस साल मुस्लिम लीग जो है, मुस्लिम लीग का क़याम हुआ था ढाका में। 21 है there are dash types of faults. कहते हैं कि फॉल्ट्स की कितनी किस्में हैं? फॉल्ट्स की there are three type of faults, option number B. 22 है due to tension one side of a block or fault moves upward while the other side either remain on its place or move downward is the example of. ये जो बयान किया गया है, कहते हैं कि ये किस चीज़ की मिसाल है? ये नॉर्मल फॉल्ट है, रिवर्स फॉल्ट है, लेटरल। ये नॉर्मल फॉल्ट की मिसाल है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है, it's a normal fault. And 23 है when one block of a fault comes or moves on the surface of other block, जब एक का ब्लॉक दूसरे के ऊपर आ जाए तो फिर ये कौन सा हो गया? ये हो गया reverse fault. Option number B इसका सही जवाब है। This type of fault is called reverse fault. 24 है when two tectonic plates slide each other, जब दो टेक्टोनिक प्लेट एक दूसरे पे स्लाइड करते हैं इन अपोजिट डायरेक्शन, मुतज़ाद सिमत में, डैश फॉल्ट इस पर, तो इससे कौन सा फॉल्ट पैदा होता है? इससे जो पैदा होता है फॉल्ट उसको लेटरल फॉल्ट कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। This type of fault is called lateral fault. 25 है dash fault is located in the northern area of Pakistan, Kashmir and Gilgit Baltistan. कौन से फॉल्ट जो है ये ज़्यादातर पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरिया कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान वगैरह में वाक़ हैं। ये मेन काराकोरम फॉल्ट जो है ये यहाँ पे वाक़ है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है, मेन काराकोरम फॉल्ट। 26 है dash faults run through Jhelum district in Rawalpindi. Rawalpindi और डिस्ट्रिक्ट झेलम में कौन से फॉल्ट पाए जाते हैं? ये जहलम फॉल्ट यहाँ पे पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है, Jhelum fault. And MCQs number 27 dash fault passes through Kalabagh town, district Mianwali and Jhelum. Kalabagh town district Mianwali और जहलम में से कौन से फॉल्ट गुजरते हैं? ये कालाबाग फॉल्ट है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है, Kalabagh fault. And MCQs number 28 है dash fault is found in Balochistan. Balochistan में कौन से फॉल्ट पाए जाते हैं? Chaman fault is found in Balochistan. Balochistan में चमन फॉल्ट पाए जाते हैं क्योंकि यहाँ पहाड़ बहुत ज़्यादा मिकदार में है। एंड MCQs number 29 है and dash is a sudden temporary or a series of motion. कौन सा एक्शन जो है sudden temporary series of motion है? अर्थक्वेक किसको कहा जाता है? MCQs नंबर 30 है the place inside the earth from where the earthquake originate is called. वो जगह जहाँ से अर्थक्वेक जो है ओरिजिनेट होती है उसको क्या कहा जाता है? उसको ज़मीन के अंदर जो मुकाम होती है उसको कहा जाता है seismic focus. Option number A इसका सही जवाब है। The place inside the earth from where the earthquake originate is called a seismic focus. ये था Lecture 1। इसके बाद आने वाले जितने भी MCQs है क्लास 7 ज्योग्राफी को अपने अगले लेक्चर में, आने वाले लेक्चर्स में हम डिस्क्राइब करेंगे इंशाल्लाह।